Welcome to the channel Design by Architect, in which we will deal with architecture, interior, vastu and construction.
आप सभी को हेलो नमस्ते। तो मैं आर्किटेक्ट Payaswani, आज हम डिस्कस करेंगे कि Column में क्या-क्या डिफेक्ट्स हो जाते हैं Site में। मतलब Column जब हम कास्ट कर रहे होते हैं तो जो हमारा ठेकेदार है वो क्या-क्या गलतियाँ कर देता है और जिससे कि हमारा बिल्डिंग बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है। तो सबसे पहले आप यहाँ वीडियो में देख रहे होंगे कि यहाँ पर सारे जो सरिया है उसे जो है ठेकेदार ने एक ही लेंथ पे काट दिया है। तो पहला डिफेक्ट, तो पहली गलती यहाँ क्या हो गई कि सारे जो सरिया थे उसको एक लेंथ में काट दिया। मतलब कि जो लैपिंग होगी वो बिल्कुल ही कॉमन लेवल पे, मतलब एक ही लेवल पे लैपिंग होगी, मगर जो कि गलत है। तो अभी हम आपको फ़ोटो में दिखा रहे हैं कि जो लैपिंग होती है वो एक लैप जोन होता है और वो एक लेवल पे नहीं, ऊपर नीचे होनी चाहिए। तो ये क्या तरीका होता है, ये सही तरीका अभी हम आपको ये फ़ोटो में दिखा रहे हैं। नेक्स्ट आपका आ रहा है, यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि इस Column को पूरा पूरा जो है कि 10 फीट का कास्ट कर दिया गया है, जो कि बहुत गलत है। ये क्यों गलत है? क्योंकि हमें यहाँ पर सिल बैंड और लिंटल बैंड बनाना होता है। सिल बैंड मतलब जो कि हम खिड़की के नीचे बनाते हैं, जस्ट नीचे, और लिंटल बैंड जो कि हम खिड़की के जस्ट ऊपर बनाते हैं। तो होता क्या है, ये दोनों बैंड बनाना क्यों है? दोनों बैंड इसलिए बनाना है जिससे कि हमारा लोड का डिस्ट्रीब्यूशन हो।
तो जैसा कि आप फोटो में देख रहे होंगे कि यहाँ पर जो लिंटल बैंड है वो पूरा कास्ट कर दिया गया है और ये जो लिंटल बैंड है इसे हमें बीच में नहीं बनाना है, मीन्स सिर्फ खिड़की के नीचे नहीं बनाना है, ये हमें पूरा पूरा एक Column से लेकर दूसरे Column तक बनाना है ताकि इसमें पकड़ आए। होता क्या है, लिंटल बैंड सिल बैंड, तो अगर वो जो खिड़की के ऊपर की जो ईंटें हैं, जो उसका लोड है, उसका जो वजन है, वो पहले लिंटल बैंड पे आएगा, उसके बाद वो Column पे जाएगा। ठीक है, तो हमारा जो फ्रेम स्ट्रक्चर होता है तो वो पूरा बिल्डिंग का भार संभालता कौन है, हमारा Column. Column से ही नीचे वर्टिकली आपका जाता है और उससे बिल्डिंग स्टेबल होती है। तो पहले लिंटल में लोड आएगा, फिर आपका जाता है वो लिंटल का लोड है वो डिस्ट्रीब्यूट होते हुए चला जाता है Column में।
फिर जो
वैसे ही जो खिड़की के साइड साइड वाली दीवारें हैं उसका लोड कहाँ जाता है, उसका लोड जाता है सिल बैंड में, और सिल बैंड जब हम Column से जोड़े रहते हैं उसके बाद वो Column से होते हुए नीचे फाउंडेशन में चला जाता है। तो बेसिकली होता क्या है, यहाँ पर जो भी लोड है वो Column में जाना चाहिए। अब लोग करते क्या हैं, लोग सिल बैंड तो नहीं बनाते ज़्यादातर Contractor, लिंटल बना भी देते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि क्लाइंट को भी पता है कि लिंटल होना चाहिए। तो लिंटल क्या करते हैं, सिर्फ सिर्फ खिड़की के ऊपर कास्ट कर देते हैं, तो वो तो जो लोड है उसका वो तो Column तक गया ही नहीं, क्योंकि जब तक लिंटल बैंड जो है वो Column से जुड़ेगा नहीं तब तक लोड डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होगा। तो इस वजह से हमें सिल बैंड और लिंटल बैंड ये थ्रू एंड थ्रू बनाना चाहिए जिससे कि तरीके से हमारा लोड डिस्ट्रीब्यूशन हो। अब हम आते हैं थर्ड पॉइंट पे।
तो हमारा थर्ड पॉइंट ये है कि जब हम Column कास्ट करते हैं तो ये जो Column में हम ये ढलैया करते हैं उसका जो है कि हमें स्लम टेस्ट करना होता है। मतलब जो कंक्रीट है उसका टेस्ट होता है कि जब हम उसको Column कास्ट करेंगे तो वो अच्छे से कास्ट होगा कि नहीं, मीन्स गिट्टी, बालू और सीमेंट वो आपस में अच्छे से मिला होना चाहिए। तो अब क्या हुआ है कि 10 फीट का एक तो Column कास्ट करते हैं, 10 फीट ऊपर से जब हम मसाला गिराते हैं तो होता क्या, नीचे वो पूरा छितरा जाता है, मतलब गिट्टी अलग हो जाती है, बालू अलग हो जाता है और सीमेंट जो है वो अलग हो जाता है। और जब सब अलग-अलग हो जाते हैं तो अच्छे से हमारा जो है कि 10 फीट ऊपर से कास्ट भी नहीं हो पाता। और जब शटरिंग खोलते हैं तब हम ये देख सकते हैं, आप वीडियो में देखेंगे कि Column जो है वो ठीक से कास्ट ही नहीं हुआ है, परफेक्ट रेक्टेंगल जो है वो कास्ट नहीं हुआ है। अब फिर ठेकेदार लोग क्या करते हैं, उसको छुपाने के लिए ऊपर से उसको मसाले से ठीक कर देते हैं, जो कि बहुत गलत है। इससे हमारे Column में जो मजबूती होनी चाहिए थी वो आधे से ज़्यादा मजबूती तो जा चुकी है। अब हम नेक्स्ट पॉइंट डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट, जब हम ये सरिया बांधते हैं Column का, तो होता क्या है कि जब अगर हम चार सरिया बांध रहे हैं, चार सरिया लगाया Column में, तब हम लगाएंगे रेक्टेंगुलर रिंग। और रिंग का भी जो है कि वो हुक जो है, वो लूप जो हमें पकड़ना होता है रिंग, उसे सरिया को पकड़ना चाहिए, क्योंकि मार्केट में वो सिर्फ बेंड करके मिल जाता है, बाद में ऑन साइट हमें इसको सरिया से पकड़वाना होता है। तो पहली चीज़ तो ये हो गई कि उसको पकड़ना चाहिए रिंग को जब चार सरिया हो, और जब छः सरिया हो तो हमें डायमंड रिंग भी देनी चाहिए, जो कि बीच की आप फोटो में देख सकते हैं, ऐसे भी रिंग देनी चाहिए। तो रिंग का पहले हम बता देते हैं, रिंग तो कंटिन्यूअसली एक जगह उसका जॉइंट नहीं आना चाहिए। सेकंड कि हमें उसे सरिया से घुमा के सरिया को पकड़ना चाहिए, जैसे कि आप फोटो में देख रहे होंगे। और नेक्स्ट ये है कि छः सरिया पे हमको दो रिंग देनी होती है, रेक्टेंगुलर भी और डायमंड भी। अब नेक्स्ट आप देख रहे होंगे कि हमेशा हमें जो Column है और बीम है उसका जो जंक्शन होता है, मतलब बीम जो है वो Column पे ही आना चाहिए, बिल्कुल एग्जैक्टली उसी नाप में, ठीक है। अगर 9 इंची का या 12 इंची का या 13.5 इंची का आपका बीम आ रहा है तो वैसे ही along with that only column उसमें ही होना चाहिए। Column ज़्यादा हो सकता है मगर कभी भी उसे बीम से कम नहीं होना चाहिए। तो पहली चीज़ कि बीम और Column एक साथ होना चाहिए, मतलब ये आप देख रहे होंगे यहाँ वीडियो में कि बीम कहीं और जाके ख़त्म हो रहा है और Column कहीं और है, तो ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए। प्लस यहाँ जहाँ बीम का जंक्शन है वहाँ नीचे Column ज़रूर होना चाहिए, और जो बीम का साइज़ है उससे बड़ा ही Column रहे, कभी भी छोटा नहीं होना चाहिए। तो नेक्स्ट अब हम आते हैं, नेक्स्ट आपका जो पॉइंट है वो ये है कि कभी भी सरिया नहीं दिखना चाहिए Column में। उसका ये मतलब होता है कि यहाँ पर मजबूती नहीं है, कंक्रीट ठीक से नहीं पकड़ा है, आपको जो सरिया है उसको कॉम्पैक्ट नहीं है चीज़ें, और ये वीक हो गया, मतलब एक तरह से Column देने का कोई मतलब ही नहीं रहा बिल्डिंग में। अब हमारा जो लास्ट पॉइंट ये है कि लोग क्या करते हैं कि अपना ठेकेदार लोग ज़्यादातर दिखाते हैं कि हमने बहुत Column आपका मजबूत बनाया और उसमें बहुत सारा सरिया डाल देते हैं। तो सरिया कितना होना चाहिए Column के हिसाब से, कितना प्रोपोर्शन जो है रेशियो कंक्रीट होना चाहिए, कितना रेशियो सरिया होना चाहिए, इसका डिटेल्ड वीडियो हम पूरा बनाएंगे जो कि हमारा नेक्स्ट वीक आएगा। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ उसे लाइक करें, शेयर करें, ताकि लोगों का घर कमज़ोर ना बने।
और उनका घर जो है सालों साल चले।
Thank you for watching the video by Design by Architect. Please like, share, subscribe the channel and press the bell icon for the notifications.